सभी सनातनी बंधुओं को सादर नमन। आज का प्रश्न है, यदि सब कुछ पूर्व निर्धारित है यानी pre decided है तो हमें काम करने की क्या आवश्यकता है, हम कर्म क्यों करें? इसका उत्तर है कि जी हाँ, सब कुछ pre decided है, लेकिन आपको इस pre decided गेम में चुनाव खुद ही करना है। यानी जो गेम आपके लिए बनाया गया है उसमें डिसीजंस यानी निर्णय, चुनाव आपका ही है, ये आपको ही करना पड़ेगा। और आपके चुनाव के आधार पर यानी आप जो डिसीजंस अपने जीवन में लेते हैं उससे आपके आगे के प्रारब्ध का निर्णय होगा। अब आप ऐसा समझ लीजिए कि हमारे हजारों लाखों जन्म हो चुके हैं और उन सब जन्मों में हमने कुछ न कुछ कर्म किए थे, अच्छे या बुरे, और उनके आधार पर हमको सामने प्रारब्ध प्राप्त होता है। यानी इस जीवन में हमको प्रारब्ध के अनुसार परिस्थितियां मिलती हैं। कर्म दो प्रकार के होते हैं, शुभ कर्म यानी जो हम अच्छे काम करते हैं, और अशुभ कर्म। शुभ कर्मों से हमें अच्छा प्रारब्ध प्राप्त होता है, यानी कि हमारे सम्मुख जो भी अच्छी घटनाएं घटती हैं वो सब हमारे शुभ कर्म हमें प्रदान करते हैं, और जो हम अशुभ कर्म करते हैं उनसे हमें जो हमारे जीवन में विभिन्न दुख वाली परिस्थितियां आती हैं, जैसे परेशानियां, दुख, बीमारी आदि, वे हमारे अशुभ कर्मों के प्रभाव से आती हैं। अब प्रश्न ये है कि हमें कर्म करने की जरूरत ही क्या है, हम कुछ ना करें, जो कुछ होना है वो तो होगा ही, और हमारे करने या ना करने से क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, जो भी इस संसार में आया है उसे कर्म तो करना ही होगा। पशु पक्षियों को भी कर्म करना पड़ता है, तो हम तो मनुष्य हैं, हमें कर्म करना ही पड़ेगा। अगर आप कुछ ना करिए जीवन में, फिर भी आपको खाना पीना खाने के लिए, अपने नित्य कर्म करने के लिए तो हाथ पांव चलाने ही पड़ेंगे। आप बैठे बैठे पूरा जीवन नहीं बिता सकते हैं, आपको कर्म करना ही पड़ेगा। तो अब इस कर्म को आप किस प्रकार से करें और इन्हीं कर्मों के आधार पर आपको अगले जीवन में शुभ या अशुभ प्रारब्ध प्राप्त होगा। आप ऐसा समझ लीजिए जैसे एक गेम है। चलिए बात करते हैं मारियो नामक गेम की, जो नब्बे के दशक के सभी बच्चों ने खेला होगा और उनके माता-पिता ने अपने बच्चों को बराबर ये खेल खेलते देखकर जरूर डांटा होगा, तो उन्होंने भी इस खेल को देखा ही होगा। उस गेम में जब मारियो आगे बढ़ता है तो उसके सामने कभी मछली, मेढक, पत्थर या कुछ बाधाएं आती हैं और कभी-कभी उसे फल आदि कुछ पुरस्कार भी मिलते हैं। अब जब आप उस गेम को खेलते हैं, यानी मारियो को आप चला रहे होते हैं, तो आपकी सावधानी या असावधानी से वो वस्तुएं आपको प्राप्त होती हैं। कभी-कभी कुछ सोने के सिक्के मिलते हैं। वैसे ही आपके जीवन में भी होता है। आपके जीवन में कैसी परिस्थितियां आएंगी ये तो आपका पूर्व निर्धारित है, लेकिन उन परिस्थितियों में आप कर्म कैसा करेंगे, चुनाव कैसा करेंगे, ये आप पर निर्भर है। यदि किसी कठिन परिस्थिति में आप बिना धैर्य खोए सही चुनाव करते हैं और सही कर्म करते हैं तो उस समय तो परिस्थिति सुधरेगी ही, आगे भी हमारा प्रारब्ध अच्छा होगा। श्रीमद्भगवद्गीता में योगेश्वर प्रभु भगवान ShriKrishna ने अर्जुन जी को जो उपदेश दिया है वह वास्तव में हमारे लिए है। प्रभु कहते हैं बिना कर्म किए कोई भी नहीं रह सकता है, कर्म तो करना ही है। ध्यान यह रखना है कि हम तटस्थ भाव से ये सारे कर्म करते रहें, यानी जो गेम हम खेलें उसमें हम ये समझ के खेलें कि ये हम अपने प्रभु के लिए कर रहे हैं, गेम हम अपने प्रभु के लिए कर रहे हैं, उन्होंने ये परिस्थितियां हमको दी हैं और जो भी हमारे आसपास के व्यक्ति हैं, परिस्थितियां हैं, वो सब प्रभु ने हमें प्रदान की हैं और हम इन्हें अच्छे से अच्छा बनाने का प्रयास करें और सदैव सही चुनाव करें। इसमें हम ना तो किसी की प्रशंसा करें और ना किसी की निंदा करें, क्योंकि परिस्थिति तो प्रभु ने ही हमारे सम्मुख भेजी है और उस परिस्थिति में हम किस प्रकार से रिएक्ट करेंगे ये हमारे हाथों में है। चलिए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपके सम्मुख एक परिस्थिति आनी है, जैसे आप रोड पर जा रहे हैं और आपकी गाड़ी किसी दूसरी गाड़ी से लड़ जाती है। अब आपको कर्म तो करना ही होगा। हो सकता है गाड़ी आपका ड्राइवर चला रहा हो, मगर फिर भी आपको गाड़ी से उतरना पड़ेगा, आपको कोई दूसरा साधन लेना पड़ेगा और अपने गंतव्य तक पहुंचना पड़ेगा। यहाँ इस परिस्थिति में आपके पास चुनाव के लिए दो तरीके हैं। या तो जिस व्यक्ति से आपकी गाड़ी लड़ी है, अगर आपकी गाड़ी को नुकसान हुआ है तो आप उससे लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। जैसा हमने रोड रेज के केसेस में अक्सर देखा है कि जो लोग एक दूसरे को जानते तक नहीं हैं, वो लोग भी हत्या तक कर देते हैं। वो उनसे कभी नहीं मिले हैं, उन्होंने देखा तक नहीं है दूसरे व्यक्ति को, लेकिन हत्या तक वो कर डालते हैं, क्योंकि ये प्रारब्ध था, ये परिस्थिति जो उस व्यक्ति के सम्मुख आनी थी। अगर वो चाहता, अगर वो सही चुनाव करता तो वो उस क्षण को टाल सकता था, उस गुस्से को, उस लड़ाई झगड़े को टाल सकता था, किंतु उसने नहीं टाला और एक व्यक्ति की हत्या हो जाती है और दूसरा व्यक्ति अपना पूरा जीवन बंदी गृह में काटता है, यानी उसे जेल हो जाएगी। तो कर्म तो आपको करने ही पड़ेंगे, बस आपको चुनाव करते समय ध्यान रखना है कि आप सही चुनाव करें और जो भी कर्म करें वो प्रभु का काम समझ करके करें। इससे आप धीरे-धीरे कर्म बंधन से मुक्त हो जाएंगे और प्रभु के समीप हो जाएंगे। सनातन ही समाधान है। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर भी करें। और यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में मुझे अवश्य भेजें। मैं प्रभु और अपने गुरुदेव की अनुकंपा से यदि संभव होगा तो उसका उत्तर देने का अवश्य प्रयत्न करूंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।